नमस्कार, आप देख रहे हैं FASTERPLUS NEWS। उपस्थित हैं जनपद गोरखपुर में और जनपद गोरखपुर में महानगर का चुनाव जोरों पर है। सभी प्रत्याशी अपने वार्ड की समस्या और वार्ड में प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं। इसी के साथ हम उपस्थित हैं वार्ड संख्या उनचास में बेनीगंज रुद्रपुर में और बेनीगंज रुद्रपुर के पार्षद पद के उम्मीदवार हैं और पूर्व में दो बार से पार्षद भी रह चुके हैं। सर से तो सवाल पूछना लाजिम है क्योंकि सर जो है वर्तमान में भी पार्षद हैं। आ, नाम है उज्जैन अहमद जी। उज्जैन अहमद जी से कुछ तीखे और कुछ मीठे सवालों पे दोनों पे ही बात हो जाए। सर, सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ में। सर बधाई पहले देना चाहेंगे क्योंकि आपको यहाँ की जनता इतना ज़्यादा पसंद करती है कि दो बार आपको चुनी है, फिर तीसरी बार देखना है कि क्या होता है। क्या कहेंगे, क्या विकास के क्षेत्र में आपने इतने दिनों में वार्ड संख्या उनचास की जनता को दिया है सर?
जी धन्यवाद आपका। पहले तो ये वार्ड नंबर चालीस था दीवान बाज़ार, नाम बदल करके इसका अब हो गया है बेनीगंज रुद्रपुर महिला सीट हो गई। तो अब प्रत्याशी के रूप में मेरी पत्नी चुनाव लड़ेंगी, जो इससे पूर्व में भी बारह में चुनाव लड़ी थी और वो पार्षद थी। अब उन्हीं को चुनाव लड़ाना है। अब हम हमारे कार्यकाल में तो ये रहा कि हमने अपने वार्डों में जो भी रोडें थी उन रोडों को ठीक करा लिया। कुछ रोडें बची हैं, अगला जब चुनाव होगा मेरी पत्नी लड़ेंगी, अगर वो जनता ने हमें आशीर्वाद दिया तो फिर दोबारा जो बचे काम हैं उनको भी हम करा लेंगे। जैसे रोड का काम था हमने करा लिया, पथ प्रकाश है, लाइट हमारे वहाँ सब जलती रहती हैं। कहीं इतने बड़े वार्ड हैं काल लाइट बुझी भी रहती होंगी, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सारा काम होता ही है। सफाई है, सफाई का काम भी चलता है। जनता अगर कहती है तो उसकी सुनवाई होती है। जनता के हर दुख सुख में हम खड़े रहते हैं। अगर उनका कोई भी जैसे कार्य है, उनका विधवा पेंशन हो या वृद्धा पेंशन हो, या हम अक्सर करके यहाँ पे कैंप लगाया करते हैं, आँख का है या और भी कोई किस्म का है, या फिर अभी सरकार की एक वो निकली थी आए ये श्रम विभाग का, तो श्रम विभाग का काफ़ी लोगों को हमने अपने वहाँ कैंप लगा करके एक महीना डेढ़ महीना लगा और काफ़ी लोगों ने श्रम कार्ड भी बनवाया, उसका लाभ भी लोग उठाते हैं।
सर देखा जाता है कि आप काफ़ी समय जनता को देते हैं, कैसे मैनेज कर पाते हैं? अन्य जगह पे शिकायत आ जाती है कि नेताजी मिलते नहीं हैं, नेताजी को अन्य काम है और वार्ड में ही नहीं मिलते हैं वो लोग। आज हम आपके कार्यालय पे हैं, कार्यालय पे जब से आए हैं तब से दो चार लोग आ चुके हैं।
जी, तो हम अपने कार्यालय पे भी समय देते हैं, अपने क्षेत्र में भी जाते हैं।
कैसे मैनेज कर लेते
जनता को अगर ज़रूरत पड़ती है हमें फ़ोन कर लेती है।
अगर हम कहीं हैं तो बता देते हैं आधे घंटे में हम अपने आवास पहुँच जाएँगे। वो आ जाते हैं, उनका हम सुनते हैं, उनका कार्य जो हमारे करने लायक हो उसको करते भी हैं। अब इससे ज़्यादा अगर जानकारी लेना है तो जो भी है हमारी जनता ही आपको बताएगी कितना हमसे लगाव रखती है, हम क्या करते हैं उसके लिए। ये बाकी कार्यों के बारे में अगर जनता से आप पूछेंगे तो वो बेहतर बताएगी। क्योंकि ये चुनाव का क्रम चल रहा है, इसमें हर प्रत्याशी अपने आप को बताएगा कि हम बहुत ही अच्छा कार्य करते हैं, हम ये कर, लेकिन जनता से पूछा जाए तो सही फैसला वो लेगी और सही दिशा निर्देश आपको वही देगी।
सर इस समय नए नए प्रत्याशी आए हुए हैं, सब बता रहे हैं कि हम यहाँ पे जो है लाइब्रेरी खोल देंगे, ये अलग अलग मुद्दाएँ उठा रहे हैं, क्या कहेंगे?
तो देखिए, लाइब्रेरी खोलना जहाँ आवश्यकता पड़ती है, ज़रूरत होगी,
सर ये क्या लग रहा है कि चुनावी मुद्दे लेकर के लोग ढो रहे हैं?
तो ये चुनावी मुद्दे हैं। यहाँ तो ये नगर निगम का चुनाव होता है। नगर निगम चुनाव में आपका सफाई आता है, पथ प्रकाश आता है, रोड आता है, पेयजल आता है, इससे संबंधित जो भी कार्य है, इसका बजट तो लाइब्रेरी का कोई बजट तो होता नहीं है, तो इसका मतलब बजट आता है, रोड नाली, पथ प्रकाश, सफाई कर्मी रहते हैं, सफाई करते हैं, तो उसको जो है, जो भी कह लीजिए आपकी वो जो कहते हैं कि लाइब्रेरी बना देंगे, ये बहुत अच्छा कर देंगे, तो हो सकता है व्यक्तिगत वो अपना प्रस्ताव देते हों, अपने प्रस्ताव से करते हों, तो ये तो अलग अलग सोच होती है इंसान।
बजट तो आता ही है। अपना खर्चा सर आप समाजवादी पार्टी में हैं और वर्तमान में जो है सरकार भारतीय जनता पार्टी की है, काम कैसे ला पाते हैं?
जी, मैं समाजवादी पार्टी से हैं। जी।
क्योंकि कई प्रत्याशी कहते हैं कि हमको जो है काम ही नहीं मिला क्योंकि वर्तमान सरकार नहीं है हमारी।
काम का देखिए, नहीं देखिए, ये तो ये तो सरकार कोई भी हो, आपका फंड है, आपको फंड मिलेगा, उस फंड से आपको कार्य कराना है। लेकिन ये है कि हम ये चाहें कि बहुत बड़े बड़े काम अगर हम अपने उसमें करा लें तो थोड़ा दिक्कत तो आएगी, क्योंकि सरकार की दिक्कत, हमारी सरकार समाजवादी रहेगी तो हम बड़े से बड़ा काम उसको देंगे, हमारा होगा। तो इसी तरह बीजेपी के जो पार्षद हैं उनका कार्य हमसे पहले हो जाता है, उनकी सुनवाई तेज होती है। हमारी भी सुनवाई होगी लेकिन थोड़ा लेट होगी।
मतलब ये जो कार्यकाल में बजट होते हैं उतना तो मिलना ही।
मिलना ही मिलना है, जो बजट हमारा आना हो हमको मिलना ही मिलना है, और वो उसको उस बजट को हम अपना पूरा अपने वार्ड में खर्च करते हैं।
क्या कहेंगे सर वार्ड की जनता से क्या कहेंगे आप वो चुनाव को?
भाई वार्ड की जनता से यही कहेंगे कि इस बार मेरी पत्नी चुनाव लड़ने जा रही है, अगर वो अच्छा कार्य इससे बारे में की है या फिर बारह के सत्रह के चुनाव में हमने काम किया है, तो हो सकता है वो हमारी जनता फिर से हमको जो है आशीर्वाद दे दे।
हम भी कहेंगे अपने दर्शकों को कि दो बार का आपने कार्यकाल देखा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, लिख के ज़रूर बताइएगा कि नेताजी का कार्यकाल कैसा रहा। आगे आप लोगों की क्या राय है इस वीडियो पे लिख के ज़रूर बताएँ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखते रहें FASTERPLUS NEWS। धन्यवाद।